Hello Everyone, Welcome to Logic Parts of the Channel आज हम करेंगे Monthly Current Affairs August के इस Lecture का PDF आपको टेलिग्राम में मिल जाएगा जिसका की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइट कर दिया गया है So आज हम देखेंगे State News Let's begin the session Question No.1 is Which state government has signed an MOU with the Telangana government to set up a financial institution for women in the state? तो ये कौन सी state ने किया है? तो ये किया है राजस्थान ने तो इसका अंसर रहेगा आपका Option D बात करें हम इसकी तो राजस्थान ग्रामीन आजीवी का विकास परिशद signed an MOU with the Telangana government's 3 नीधी Credit Cooperative Federation तो राजस्थान ने किन के साथ साथ साइन किया है MOU? तो ये किया है Telangana government के साथ तो ये किया है तो ये बनाएंगे राजस्थान महिला नीधी ठीक है? Question No.2 is Which state has become the first state to launch semiconductor policy in July 2022? तो इसका अंसर रहेगा आपका Option A तो ये है Gujarat बात करें गर हम Gujarat की तो यहां के CM कौन है? तो वे हैं Bhuupendra Patel बात करें इसकी Capital की तो वे है Ghandi Nagar Governor है यहां के Acharya Devrat Gir Forest National Park of Gujarat Black Book National Park One Star National Park Gulf Kach Merine National Park यह सारे National Park कहां पे है Gujarat में और यह बहुत important है पेपर में यह अक्सर पूछे गए है Next question is मुख्यमंत्री महतारी न्याय रत वोस लॉंच्ट बाइदा CM Office of the Falling State तो कौनसी state ने यह लॉंच की है? तो यह की है 36 गर्ड ने तो इसका अंसर रहेगा आपका Option C इसमें क्या रहेगा? इसका एम यह है Making the women of the state aware of their constitutional rights and laws तो इसमें यह बताएंगे women को उनके constitutional rights और law के बारे में तो यह शोट फिलम्स के द्वारा women के राइट के बारे में सबको बताएंगे नेक्स क्वेशन इस विच स्टेट पूलिस हाव विन प्रेजेंटेट दा प्रेस्टीजिस प्रेजिडेंट कलर बाइवाइस प्रेजिडेंट वें ख्यान आइडू? तो कौनसी स्टेट है ये? तो इसका अंसर रहेगा आपका option B that is Tamil Nadu Tamil Nadu के CM कौन है? तो वे है M.K.Stalin नेक्स क्वेशन इस विच स्टेट गवर्मेंट तो कौनसी स्टेट है ये? तो इसका अंसर रहेगा आपका option D that is Punjab पंजाब के CM कौन है? तो वे हैं भगवन्त मान बात करें पंजाब की तो इसकी कैपिटल है चंडिगर गवर्नर है इसके बनवारी लाल पुरोहित नेक्स पात करते हैं क्वेशन नमबर 6 की इसमें क्या पूछा गया है? विच स्टेट रिगेंट फर्स प्लेस इन 2021 विद दा नेशन's लोंगिस्ट हाउस सेशन आट 61 देज तो कौनसी स्टेट है? तो ये है केरला तो इसका अंसर रहेगा आपका option B नेक्स प्लेस्ट गवर्मेंट ने साथ निव दिस्टिक्स और बनाई है? तो वे बनाई है West Bengal ने West Bengal की CM कौन है? तो वे है ममतब एनरजी कापिटल क्या है? इसकी कॉल कता तो पहले West Bengal में 23 दिस्टिक्स थी और अब हो गई है 30 जो छे नहीं बनी है उनका क्या नाम है? सुंदर्बन, इच्छे मती रानाघाट, बिश्नुपूर जांगीपूर, भेरामपूर और जो एक और एड हुई है वे है बसीरहत रिजन ठीक है? Which state inaugurated a project of women and child development department to provide milk and eggs to children at all आंगनवाडिस in the state? तो कौनसी state ने ये start किया है? जिसमें जो बच्चों को milk और egg दिये जाएंगे आंगनवाडिसेंटर्स में तो ये start किया है केर लाने तो इसका अंसर रहेगा आपका option B तो ये करने जा रहा है तो इसका अंसर रहेगा आपका option C तो जैसे कि इसका अंसर है गोवाड इसके बारे में अगर हम देखें तो जो गोवा है ये पहली will become the first police state in India to go completely paperless तो ये पहली state बनेगी इंडिया की जहां पर जो police का काम रहेगा वह totally paperless रहेगा इस agreement में क्या है With 5IR will help Goa police to implement a smart policing solution इससे क्या रहेगा एक transparency आएगी system में और साथ ही साथ efficiency increase होगी ठीक है Next question is Which state government has launched Chirag scheme to provide free education to the students of economically weaker section तो कौनसी state ने launch किया है ये तो ये launch किया गया है हरयाना के द्वारा तो इसका अंसर रहेगा आपका option A तो Chirag क्या है आपका Chief Minister Equal Education Relief Assistance and Grant Next question is Where has India's first Himalayan Spice Garden established तो कहां पर ये बनाया गया है तो ये बनाया गया है रानी खेत उत्राखंड के अंदर बात करें गर हम उत्राखंड की तो इसकी capital क्या है तो ये है देहरादून Next question is Which state government has started Panch Amrit Yojna to promote sugarcane cultivation using new technology तो कौनसी state करने जा रही है ये तो ये करेगी UP तो इसका अंसर रहेगा आपका option B Next question is The CM of which state has launched the Indian farmer fertilizer cooperative limited nano urea supreme scheme statewide तो कौनसी state की CM ने ये किया है तो ये किया है गुजरात के CM ने तो इसका अंसर रहेगा आपका option A The scheme will promote the use of drones in the agricultural sector and is supposed to cut down the agricultural cost and increase the income of the farmers तो इससे क्या रहेगा कि जो income रहेगी farmers की वे increase होगी Next question is Which will become the first state in India to develop one Sanskrit gram in every district to promote Sanskrit language तो कौनसी state है ये तो ये है उत्राखन तो इसका अंसर रहेगा आपका option A The उत्राखन government has decided to develop one Sanskrit gram in all 13 districts of the state That is there will be a village in every district where people will converse in Sanskrit language तो इसमें क्या रहेगा कि हर एक जगह पे आपको क्या देखने को मिलेगा Sanskrit gram 13 districts के अंदर और वहां पे लोग किसमें बात करेंगे Sanskrit language में The residents of these villages will be trained by experts to use the ancient Indian language in daily conversation तो जो इस villages में रहने वाले लोगों को कौन train करेगा? Experts ठीक है Next question is For the first time in India, the government of which state has introduced Nithana Ku Bima scheme तो कौन सी state है ये? तो ये है Telangana तो इसका अंसर रहेगा आपका option A This first of its kind scheme was virtually launched by किसने लाँच किया है Telangana के हैंडलूम मनिस्टर केटी रमाराउने Next question is Which state is going to implement 100% national education policy in higher education from next academic year? तो कौन सी state है ये? तो ये है गोवा तो इसका अंसर रहेगा आपका option C गोवा के CM कौन है? तो वे हैं प्रमोट सावंत In 2021, Karnatka became the first state in the country to implement national education policy Next question is Prime Minister Narendra Modi dedicated to the nation the second generation ethanol plant in which state? तो कौन सी state में देखने को मिलेगा ये? तो ये देखने को मिलेगा आपको option A That is Haryana Haryana के CM कौन है? तो वे हैं Manohar Lal Khattar तो ये क्या generate करेगा? Around 3 करोड लीटर ओफ इथेनोल पर एनम ठीक है? और जो इंडिया का पहला इथेनोल प्लांट है वे कहां पर integrate किया गया है? पूर्निया बिहार के अंदर बात करें यहां के गवर्नर की तो इनका नाम है बंदारू दत्ताराया लोकसभा सीट सें यहां की 10 राज्यसभा सीट सें यहां की 5 नैशनल पार्क्स देखें तो कौन-कौन सा है? कलेसर नैशनल पार्क, सुल्तानपूर नैशनल पार्क डैम की बात करें तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कोशल्या डैम कौन सी रिवर पे? कोशल्या पे ओटु बराज घागर रिवर पे अनागपूर डैम कौन सी रिवर पे? हाकरा रिवर पे नेक्स्स क्वेशन इस इन ओगस्ट 2022 नितिश कुमार तुक ओथ ऐस दा बिहार सीएम फोर विच टाइम तो कौन से टाइम ये बनने जा रहे हैं फिर से सीएम एर्थ टाइम तो इसका अंसर रहेगा आपका ओप्शन बी बिहार की बात करें तो ये इस्टाबलिश हुआ था 22 मार्च 1912 में कैपिटल है इसकी पटना सीएम है यहां के नितिश कुमार गवर्नर है यहां के फागु चुहान फोक टांसी स कौन-कौन से हैं तो वे हैं बीदेशिया, जाड़ जतिन जुम्री, जिजेया, कजरी, पैका, फागुआ ठीक है लोग सबा सीट से हैं यहां की 40 राज्य सबा है 16 और असेम्बली सीट से हैं यहां पे 243 Option D, that is जम्मू कश्मीर, ठीक है तो इसका अंसर रहेगा आपका Option D Next question is Which state launched a mobile app called Lucky Bill App to Cubs GST evasion तो कौन सी स्टेट ने यह लाँच किया है तो यह किया है केरला ने तो इसका अंसर रहेगा Option A तो जो लोग evade करती हैं ने GST उसके लिए इन्होंने इसको launch किया है, कि वहाँ इसको evade ना कर पाएं Next question is Which state has launched मुख्यमंत्री बल आशिरवाद योजना to provide financial assistance to orphan children तो कौन सी स्टेट ने किया है यह launch तो यह किया है मध्यपरदेश ने तो इसका अंसर रहेगा Option D Next question बात करें मध्यपरदेश की तो यह establish हुई है 1 November 1956 को Capital है इसकी भोपाल CM है इसके शिवराज सिंग चोहान Governor है इसके मंगु भाई चंगन भाई पतेल लोगसभा सीट सें 29 राजे सबा सीट सें 11 और Assembly सें 230 Next question is India's first underwater metro train will be started in which city तो कौनसी city में यह देखने को मिलेगी तो इसका अंसर रहेगा आपका Option D that is Kolkata Capital है किसकी West Bengal की This metro train will pass through a tunnel built under the Hooghli river The length of this tunnel कितने length है इसकी 10.8 km This line will be of total 16.55 km जिसमें से work has कितने पर काम हो चुका है 9.30 km पे From Sealedha and rest work will be completed by June 2023 तो June 2023 तक यह काम पूरा इसका complete हो जाएगा Next question is India has added How many wetlands to the list of Ramsar sites bringing the country total tally of these sites to 75 तो कितनी add किया है इनोंने और 11 तो इसका अंसर रहेगा आपका Option C सबसे जादा कहां पे देखने को मिलेगी आपको Ramsar sites तो वह देखने को मिलेगी आपको Tamil Nadu में उसके बाद UP में Tamil Nadu में रहेंगी 14 Ramsar sites और UP में कितनी है तो वे है 10 next question is which state government has signed an MOU with the National Institute of Ocean Technology for protection of its coast तो कौनसी state के साथ किया है तो ये किया है Odisha के साथ तो इसका अंसर रहेगा आपका Option C Odisha has a vast coastline of 480 km and the coastal area are exposed to natural disasters तो कितनी coastline है इनकी 480 km नेक्स question is in which UT the village defense card scheme 2022 came into effect in August 2022 तो कौनसी है ये तो ये है JNK तो इसका अंसर रहेगा आपका Option D पहले इस scheme का क्या नाम था village defense committee जिसमें की जो volunteers रहेंगे village में से उन्हें train किया जाएगा Indian army के द्वारा और police के द्वारा ठीक है next question is at which river the world highest single arc railway bridge is being built तो कौनसी रिवर है ये तो ये है चेनाप तो इसका अंसर रहेगा आपका Option A next question is which state government has approved Rs. 2808.39 करोर for the promotion of millets in the tribal area of the state in August 2022 तो कौनसी है ये तो इसका अंसर रहेगा आपका Option A that is Odisha next question is which state government has announced a 3% rise in the dareness allowance to the government employees of the state तो कौनसी state ने किया है ये तो ये किया है आपका इसका अंसर रहेगा Option A that is Maharashtra Maharashtra की capital क्या है मुंबई तो पहले कितना था इनका अब हो गया है 34% what is the name of Arunachal Pradesh third airport which is now under construction in Itanagar तो आपने बताना है Arunachal Pradesh में जो third airport बनने जा रहा है इटा नगर तो वहक उसका नाम क्या है तो उसका नाम है Donio Polo Airport तो इसका अंसर रहेगा आपका Option D इसमें Donio का मतलब है Sun और Polo का मतलब है Moon ठीक है ये उनकी local language में है next question is Arunachal Pradesh की बात करें तो इसकी capital है इटा नगर CM है इसके पेमा खांडू गवर्नर है इसके BD Mishra नैशनल पार्क देखने को मिलेंगे यहां पे आपको नाम डफा और मोलिंग नैशनल पार्क next question is the CM of which state has announced that the government will provide 2% reservation to the sports person in all state departments तो कौनसी state ने किया है ये तो इसका अंसर रहेगा Option D that is Karnataka the CM of which state UT announced make India number one mission तो ये कौनसी state यहां UT ने किया है तो ये किया है Delhi ने तो इसका अंसर रहेगा Option B it was launched at Delhi's Talkotra Stadium it will focus on health, education, agriculture and employment तो इसमें किस के ऊपर focus किया जाएगा health के ऊपर, education के ऊपर, agriculture पे और employment के ऊपर next question is which has become the first tribal functionally literate district of India तो इसका अंसर रहेगा आपका option B मांडला कहां पे मध्यपरदेश में तो इसका अंसर है B next question is union minister of state for health भार्ती प्रवीन प्रवीन पावर वर्चुली लॉंच ता पालन thousand national campaign and parenting app in which city तो कौन सी city में ये लॉंच किया गया है तो ये किया गया है मुंबई में तो इसका अंसर रहेगा आपका option D तो जो आपका पालन thousand है इसमें क्या रहेगा journey of first thousand days जिसमें की focus किया जाएगा बच्चे की cognitive development के ऊपर जो उसके पहले दो साल होंगे उसकी life के ठीक है next question is which state is set to integrate Rajiv Gandhi Center of Advanced Technology तो कौन सी state करेगी ये तो ये करने जा रहे है राजस्थान तो इसका अंसर रहेगा आपका option A इसे integrate किया गया है किसके द्वारा CM Ashok घहलोट के द्वारा ठीक है इसमें क्या रहेगा with an aim to make tech graduate more employable Rajasthan government is set to integrate Rajiv Gandhi Center for Advanced Technology और RCAT next question is which state government has launched आम योजना वतसाल्य योजना for the welfare of women of the state तो ये किसने कौन सी state ने किया है तो ये किया है आपका इसका अंसर रहेगा option A that is Sikkim तो इसमें क्या रहेगा जो unemployed mothers है state की उन्हें दिया जाएगा बीस हजार हर साल ठीक है और अंडर वाटसाल्य योजना में क्या किया जाएगा तीन लाग की मदद की जाएगी किनको to childless women for in vitro fertilization treatment next question is अवनाचल परदेश लांच the first flight of drone service medicine from the sky from SEPA to Chayang Tejo in which district तो कौन सी district में है ये तो इसका अंसर रहेगा आपका option B that is east coming next question is which state has become the first हर घर जल certified state in the country तो कौन सी है ये तो इसका अंसर रहेगा आपका option B that is Goa Goa and Dadar and Nagar, Haveli and Daman and Dew have become respectively the first हर घर जल certified state and UT in the country next question is in which state border road organization is going to build steel slag road on a pilot project basis तो ये कहां पे बनने जा रही है तो इसका अंसर रहेगा आपका option D that is अवनाचल परदेश next question is अच्छा गर हम इसकी बात करें तो इसमें क्या रहेगा इसका aim ये है कि ये resolve करेगा connectivity issues को जो कि वहां के लोग face करते हैं question number 40 is which state government has announced the Dahi Handi will now be recognized as an official sport in the state तो ये किया है महराष्टरा ने महराष्टरा की capital है मुंबई इसमें क्या रहेगा जो गुविंदस होते हैं उन्हें job दी जाएगी और साथ ही साथ दही हांडी में क्या रहेगा ये एक popular event है state का जो कि जब Lord Krishna का birthday होता है जनमस्ट में जिसे कहते हैं उस time पे वो जो मटकी को फोडा जाता है ये देखिए तो इसे कहते हैं हम दही हांडी ठीक है तो कौनसी state ने किया है ये तो इसका अंसर रहेगा आपका option B देट इस असम असम की capital क्या है तो वे है डिस्पूर इन विच सीटी यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंग हैस लॉंच्ट इंडिया फर्स्ट इंडिजीनिस डवलप हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस तो कौनसी state है ये तो ये है आपकी महराष्ट्रा में पूने ठीक है तो इसका अंसर है आपका option A दबस हैस बिन डवलप बाई किसके द्वरा डवलप की गही है CSIR के द्वारा और प्राइवेट फर्म KPIT लिम्टिड के द्वारा ठीक है Union Government has awarded GI TAG to Daesh in August 2022 तो किसे दिया गया है GI TAG मिठीला मखाना को तो ये है आपका option B option C ठीक है next question is which state government has announced to set up 300 rural industrial park in state to boost and strengthen the village economy तो ये किया है 36 करने तो इसका अंसर है का option D 36 कर की capital क्या है तो वे है रायपूर इसमें क्या रहेगा इसका objective ये है कि ये source एक तरहां का source income का source है जरिया जो आपका रह इंक्रीज करेगा किसके लिए जो रूलर पूर फैमिलिस होती है जो गाउं के अंदर गरीब लोग होते हैं उनके लिए एक additional income का source generate किया है ये ठीक है इंडियास first commercial space situational awareness observatory will be set up in which state तो ये करने जा रहे हैं उत्राखंड में तो इसका answer रहेगा आपका option A बात करेगर हम उत्राखंड की तो यहां की capital है देहरादून आप मुझे comment box में ये बताएंगे कि जो corporate national park है इसका पहला नाम क्या था ये paper में बहुत बार पूछा गया है next question is in a first which state is planning to build an education township in the state तो इसका answer रहेगा आपका option D that is उत्रप्रदेश next question is इसमें के पूछा गया है which state government had signed a pact with the British High Commissioner to provide scholarship in 2022 तो इसका answer रहेगा option D that is जार्खन तो किने scholarship दी जाएगी तो ये दी जाएगी उन बच्चों को जो के backward class को बिलोंग करते हैं ठीक है इस scholarship will offer full financial sport to pursue a one year master in the UK और उन्हें अगर UK के अंदर one year की master के लिए इसमें पूरी financial sport प्रोवाइट की जाएगे जार्खन कब बना था 15 निमेंबर 2000 को capital है इसके राजी, CM है इसके हेमन सोरेन, governor है इसके रामेश, लोग सबाज seats है 14, राजे सबाज seats है 6 और assembly seats कितनी है तो वे है 81 हिंदुस्तान Petroleum Corporation Limited commenced its cow dung to compressed biogas project in which state तो कौन सी स्टेट में करने जा रहे हैं तो इसका आंसर है option C, that is Rajasthan commenced का मतलब क्या रहता है, start करना किसी चीज़ को, ठीक है next question is, which lake has been declared a monument of national importance in August 2022 तो वे है अनंग तल लेक, कहां पे देखने को मिलेगी ये आपको Delhi के अंदर, जो अनंग तंग लेक है, ये जो आपकी है, इसको बनाया गया था किसके द्वारा, Tomer King, अनंग पाल Tomer के द्वारा, ठीक है 11th century में तो इसका आंसर है आपका option D next question is, which district has been declared as the best aspirational district in August 2022 तो वे है हरी द्वार, तो इसका आंसर रहेगा आपका option D बात करेगा हम aspirational district की, तो इसमें आपका जो aspirational district program है ये launch किया गया था, 2018 के अंदर in which city India's first 3D printed post office is going to be open तो ये करने जा रहे हैं Bengaluru में Bengaluru किसकी capital है, तो वे है करनाटका की, तो इसका आंसर है option C which state got a second railway station after a gap of more than 119 years with the commissioning of a new facility at Shokuvi, तो कांसी state है जहां पे second railway station बनने जा रहा है 119 सालों के बाद, तो वे है आपकी नागा लेंड, तो इसका अंसर रहेगा option B दीमापूर railway station was inaugurated in 1903, the Doni Polo Express ran daily between Guhaati in Assam and Nehra Lagoon in Arunachal Pradesh, the train service has now been extended till Shokuvi नागलेंड की बात करें, तो यहां की CM है Nephew Rio, Governor है जगदीश मुकी, लोग सबा सीट्स हैं एक, राजे सबा सीट्स हैं एक, State Animal है गाहिल, State Bird है यहां की, Tragopan, National Park है यहां का, Intan की National Park, Dam है यहां का, Dowing Dam, जो की Dowing River पे है Next question is, In which state did Prime Minister Narendra Modi inaugurate the Samriti One Memorial? तो यह इन्होंने कहां पे किया है, तो यह किया है, inaugurate Gujarat के अंदर, तो इसका अंसर रहेगा आपका Option B तो यह है इसका Option B, Prime Minister Narendra Modi inaugurated the Samriti One Memorial, जो की celebrate करेगा resilience shown by the people during the devastating 2001 earthquake in the Kutch region of Gujarat जो 2001 के अंदर, कच के अंदर, earthquake आया था, उसके regarding यहां पे यह memorial बनाया गया है The grand structure which is first such memorial in the country is spread over 470 acres on Bhujiu Hill near Bhujiu Town तो कितनी areas में occupy किया है, तो वे किया है, 470 acres पे यह बनाया गया है Next question is, मर्बद festival 2022 celebrated कहां पे मनाया जाता है यह? तो यह मनाया जाता है आपका नागपूर महाराश्टरा के अंदर तो इसका answer रहेगा आपका option C तो जो मर्बद उत्सब 2022 है, नागपूर city के अंदर मनाया जाता है महाराश्टरा की इसके अंदर क्या देखने को मिलेगा? This unique festival is a special identity of नागपूर people of नागपूर celebrate this festival to keep away evil forces and disease question no.55 is in which state or UT, Atal Innovation Mission and Niti Aayog have announced to establish more than 500 Atal Tinkering Labs तो कहां पर बनाने जा रहे हैं, J&K के अंदर तो इसका answer रहेगा आपका option D The objective of the aim are to create and promote an ecosystem of innovation and entrepreneurship across the country तो इनका aim क्या है, ये create करें और promote करें ऐसा ecosystem जिसके अंदर की बच्चों में क्या रहे एक innovative source develop हो, ठीक है? next question is, South India's most popular festival Onam Utzav 2022 has started in which state तो ये किया गया है, कहां पर मनाया जाता है, केरला के अंदर तो इसका answer रहेगा आपका option C Onam festival is closely related to agriculture and farmers Farmers worship Shravan Devta and Pushpa Devi for the protection of their crops and good yield तो basically जो Onam festival है, ये किस से related है, agriculture से इसमें जो farmers हैं, ये worship करते हैं, श्रवन देवता को और Pushpa Devi को, ठीक है? next question is, which state government has signed an MOU with the USA based parlay for the oceans on plastic waste management in the state तो कौन सी state है ये? तो आपके पास ये 4 options है, आप इन एक बार देख लीजिए तो इसका अंसर रहेगा आपका option D, that is Andhra Pradesh next question is, which state government has launched CM Udhyaman Khiladi Unyan Yojna in August 2022? तो कौन सी state है ये? तो इसका अंसर रहेगा आपका option C, that is Utrakhan Utrakhan की capital है देहरादून इस scheme की अंदर क्या रहेगा? sports scholarship दे जाएगी of rupees 1500 per month और इसमें क्या रहेगा? आपका किन को दी जाएगी? जिनकी age 8 to 14 years के बीच है which state Udhy government police has launched an online mobile application JK Eco? तो कौन सी है ये? जैसे की यहां पे लिखा है JK, तो यह है आपकी Jammu and Kashmir तो अभी यहां पे हमारी state news खतम होती है अब हम देखते हैं obituries जिनके death हुई है जो famous personalities है पहले बात करते हैं former Indian football team captain who passed away in August 2022 तो इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है Samar Badru Banerji तो इसका अंसर रहेका आपका option D He was based on with the Mohan Bagan Ratan in 2009 Banerji has also won the Santosh Trophy twice as a player 1953-1955 and once as a coach 1962 तो इन्हें Santosh Trophy से भी समानित किया गया है दो बार केरला's first tribal novelist and short story writer who passed away तो इनका नाम क्या है? तो आपके पास ये 4 options है आप इनने एक बार देख लेजिए तो इनका नाम है Narayan तो इसका अंसर रहेगा आपका option C जो Narayan है इनको दिया गया था केरला सहित्य अकाडमी अवार्ड in 1-999 इनकी novel कौनसी थी जिसके लिए दिया गया था तो वे थी कोचा रहे थी फिर इसी novel को English में ट्रांसलेट किया गया था दा आराया वियूमें जिनको की फिर crossword prize in 2011 से समानित किया गया था next question is popularly known as big bull of talal street passed away तो इनका नाम क्या है तो इनका नाम है राकेश जुन जुन वाला तो इसका अंसर रहेगा आपका option D तो जो आपके राकेश जुन जुन वाला है ये इंडिया के 36th richest billionaire थे अकाश एयर इंडिया's newest budget carrier airline was one of the business venture of जुन जुन वाला question number 63 is Pulitzer Prize winner Goh has passed away in August 2022 he was related to which country तो ये कौन सी country से बिलों करते थे तो ये थे अमेरिका से तो इसका अंसर रहेगा आपका option D Amitabh Chaudhary has passed away who was he तो ये कौन थे former president of Jharkand State Cricket Association former acting secretary of BCCI former chairman of Jharkand Public Service Commission तो इसका अंसर रहेगा आपका option D suitable all he served as acting secretary of BCCI कब तक रहे थे ये तो दो हजार उन्निस तक फिर इन्होंने enter किया था cricket administration 2004 में और इन्होंने serve किया है Jharkand State Cricket Association as a president for over a decade next question is which country former boxing world champion Jhone Femcon has passed away at the age of 77 तो ये कौन सी country से संबंध रखते थे तो ये थे Australia से तो इसका अंसर रहेगा आपका option A तो यहां पर हमारा ये आज का session खतम होता है I hope आपको ये session अच्छा लगा हो Thank you so much for watching this session हुआ है क आपना अब्लागर कि झापको षवका ये 16 одно हो कि दुड़ों कि अपको आपका कि अने की प्योंनी